नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education key86 में। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन दबा के। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने जा रहे हैं Indian Army में निकली हुई एक vacancy के बारे में, जहां पर लगभग एक सौ इक्यानवे पदों की टोटल vacancy निकाली गई है। दोस्तों अगर आप Indian Army में जाना चाहते हैं तो आपके लिए एक अच्छा सुनहरा अवसर है। जी हाँ दोस्तों, Indian Army ने एक notification जारी किया है शॉर्ट सर्विस कमीशन की तरफ से, जहां पर मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अप्लाई करने का जो तिथि है वो बता दें आपको कि लास्ट डेट तेईस जून तक है और पच्चीस मई से इसका लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है। तो अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ से इसके नोटिफिकेशंस को डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से आप notification जो है, अ, फिफ्टी सेवेंथ एस एस सी यानी कि टेक मेन के लिए और ट्वेंटी एट एस एस सी जो कि टेक वुमेन के लिए ये notification जारी किया गया है। लेकिन ध्यान रखिएगा, जो छात्रा या छात्र unmarried है वही यहाँ पे आवेदन करेगा। तो यहाँ पे eligibility criteria आपका यहाँ बता दिया गया है। तो जो छात्र शादीशुदा नहीं है वही सिर्फ आवेदन कर सकते हैं और कर सकती हैं। तो चलिए मैं इनके नोटिफिकेशंस को यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ, इसके बारे में सारी जानकारी आपको यहाँ से देता हूँ। दोस्तों ये इसका notification है जहाँ पे इसकी eligibility criteria है। सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे आपको जानना बेहद ज़रूरी है। जी हाँ, ये आपको इनवाइट किया जा रहा है उन छात्रों के लिए जो कि unmarried मेल और फीमेल कैंडिडेट हैं और वो इंजीनियरिंग ग्रेजुएट से अपना डिग्री कंप्लीट कर चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि जो भी छात्राएं यहाँ पे विडोज़ हैं वो डिफेंस में जा सकती हैं। बिल्कुल यहाँ पे शॉर्ट सर्विस कमीशन की तरफ से Indian Army में उनको स्वागत किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो notification जारी किया गया है इसमें आपको सबसे पहली चीज़ तो आपका नेशनलिटी इंडियन होना चाहिए। इसके अलावा अदर कंट्रीज से भी आप हैं तो आवेदन बिल्कुल कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे एज क्राइटेरिया है जो, जो भी एसएससी मेन के लिए यानी कि जो पुरुष वर्ग हैं उनके लिए बीस से सत्ताईस साल का एज क्राइटेरिया आपका होना चाहिए। एक अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस तक उनका जो एज है दोस्तों यह सत्ताईस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। जो छात्राएं हैं यहाँ पर, अ, फीमेल कैटेगरी से उनको एज क्राइटेरिया पैंतीस साल तक का दिया गया है, maximum of thirty five year of the age. जी हाँ दोस्तों, ये आपको नॉन टेक के तहत आता है ये vacancy और ये नॉन यूपीएससी है और जो भी एसएससी, अ, एसएससी डब्ल्यू यानी वीमेन कैटेगरी में टेक में जाना चाहती है तो इनके लिए एज क्राइटेरिया पैंतीस साल बताया गया है। दोस्तों आप सभी को यहाँ बता दें कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन में जो छात्र यहाँ पे कैंडिडेट हु पास्ड, जहाँ जिनका क्वालिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है इंजीनियरिंग डिग्री में for the and the courses are in the final year engineering degree courses are eligible also apply, यानी कि जो फ्रेशर्स हैं और वो जो अभी तक अप-, अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं किए हैं और अभी परसुइंग है वो भी यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, लेकिन फाइनल सेमेस्टर में होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा।
दोस्तों यहाँ पे जो छात्र यहाँ पे देखिए मेंशन कर दिया गया है कि year of engineering degree course should be able to submit proof passing engineering degree engineering along with the marksheet of the semesters. अगर आप पास नहीं भी हैं तो अपने एट सेमेस्टर तक, सेवन सेमेस्टर तक का जो पासिंग सर्टिफिकेट है उसको यहाँ पे सबमिट करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से ये notification आपके लिए है, जो छात्र एलिजिबल हैं अब आवेदन ज़रूर कीजिएगा। ये आपको सारे डिटेल यहाँ से बताया जाएगा। फाइनल सेमेस्टर या फिर अभी स्टडिंग कर रहे हैं यहाँ पे तो उसका प्रोविजनल आपका एक अपीयरिंग सर्टिफिकेट मिलता है, तो वो आप यहाँ पे लगा सकते हैं दोस्तों। जी हाँ, आवेदन अगर करना चाहते हैं तो। वैसे तो मैं बोलूँगा कि आप अपनी इंजीनियरिंग कंप्लीट कीजिए, फिर उसके बाद यहाँ जाने का सोचिएगा। और दूसरी चीज़ एजुकेशन क्वालिफिकेशन में दोस्तों जो कि एसएससी विमेन कैटेगरी में है वो ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन है तो आवेदन कर सकती हैं, यानी कि जो फीमेल कैटेगरी वाली हैं जो कि नॉन यूपीएससी कैंडिडेट होंगी यहाँ पर, तो आपको यहाँ पे कोई भी ग्रेजुएशन कर रखी है तो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। लेकिन जो एसएससी टेक मेन है यानी कि जो पुरुष वर्ग है वो बी बीटेक होना चाहिए इंजीनियरिंग में किसी भी स्ट्रीम से, तो इस बात का आप लोग ज़्यादा ध्यान रखिएगा। दोस्तों यहाँ पे जो आपका ब्रांचेज है वो कौन-कौन सा होना चाहिए, जहाँ पे टोटल 60 वैकेंसी है, तो civil engineering, structural and engineering, structural engineering, building engineering, building and construction, civil और rural engineering, civil engineering and planning, civil engineering in construction technology, civil and infrastructure engineering, civil technology, construction engineering, construction engineering in the management, construction technology, construction technology and management, civil and environment engineering. तो इसके लिए जो छात्र हैं मेन कैंडिडेट वो भर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सिविल डिपार्टमेंट से ये सारी ब्रांचेस के नाम है जिसके लिए वो आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पे भी कुछ और अपडेट है, आर्किटेक्ट में भी है, मैकेनिकल में भी ये छात्र आवेदन कर सकते हैं, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स से भी जो छात्र हैं वो भी आवेदन कर सकते हैं। उनके सब डिसिप्लिन के जो ब्रांचेज हैं यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। हर एक ब्रांच में कितनी कितनी वैकेंसी यहाँ पे बताई गई है। कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रॉनिक्स वाले भी छात्र आईटी, एमएससी कंप्यूटर साइंस से हैं तो भी आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ, टोटल यहाँ पे देखो नीचे आएंगे और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, में भी जितने छात्र यहाँ पे हैं डिसिप्लिन में संबंधित हैं वो आवेदन कर सकता है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन वाले छात्र भी यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। टेलीकम्युनिकेशन से भी जो छात्र आते हैं वो भी आवेदन कर सकते हैं। इनफैक्ट इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन से जो छात्र आ रहे हैं वो भी आवेदन करें। यहाँ पर सैटेलाइट कम्युनिकेशन में अगर आपका इंजीनियरिंग है या माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड माइक्रोवेव में है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। एरोनॉटिक्स वाले भी आवेदन कर सकते हैं। इनफैक्ट इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन वाले भी छात्र यहाँ पे आवेदन कर सकता है। ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में है जिनका यहाँ पे वो भी आवेदन कर सकते हैं, नोट कर सकते हैं। Production, industrial management, industrial engineering में वाले छात्र भी आवेदन करेंगे।
दोस्तों यहाँ पे फाइबर ऑप्टिक्स में जो छात्र हैं उन्होंने अपना डिग्री कर रखा है और प्लास्टिक इंजीनियरिंग में, रबर टेक्नोलॉजी में, केमिकल इंजीनियरिंग में, वर्कशॉप में या लेजर टेक्नोलॉजी में, then you can also apply. Manufacturing industry में भी अगर आपका इंजीनियरिंग है then you can apply. Total यहाँ पे अगर देखें तो 175 पदों की तो यही vacancy है। कुछ vacancy दोस्तों फीमेल कैटेगरी के लिए है जो कि यहाँ पे 28 पद बताए जा रहे हैं। तो ये टोटल मिला के एक सौ इक्यानवे पदों की टोटल vacancy है। आपके भी ये सारे ब्रांचेज हैं यहाँ पर जो कि इंजीनियरिंग में आपको चाहिए। लेकिन जो छात्र अदर कैटेगरी से जो भी ग्रेजुएशन है, जो कि नॉन यूपीएससी में है, उनके लिए एक vacancy है और बी बी टेक किसी भी स्ट्रीम में है यहाँ पे तो उनके लिए चौदह vacancy है। टोटल ये vacancy यहाँ पे है दोस्तों, ध्यान से देख लीजिएगा इनको। ओके, अब यहाँ पे आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने होंगे, भेजने होंगे आपको फॉर्म भरते समय। तो आप क्या करना, भेजना नहीं एक्चुअली, ये इस वेबसाइट पे ऑनलाइन होना है, आपको लॉगिन होना है और सेल्फ अटेस्ट का टेंथ सर्टिफिकेट का मार्कशीट एक आपके पास होना चाहिए जो कि यहाँ पे मांगा जाएगा। डॉक्यूमेंट्स टू में यहाँ पे दोस्तों देखिएगा, सेल्फ अटेस्टेड कॉपी क्लास ट्वेल्व का marksheet, self attested copy degree certificate का marksheet, part two, part two order demise husband है अगर नहीं है तो उनका भी सर्टिफिकेट चाहिए, मैरिज अगर आप लोग नहीं है तो उसका भी सर्टिफिकेट चाहिए, initial report of the battle physical casualty का भी अगर सर्टिफिकेट है आपके पास दिन लगाना पड़ेगा, detailed report of the battle physical casualty का भी अपडेट देना होगा, बैटल या फिर फिजिकल कैजुअलिटी सर्टिफिकेट भी आपके पास है तो यहाँ पे लगाना होगा। ओके, तो दोस्तों ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि आपको यहाँ पे रिक्वायर्ड किए गए हैं। अब यहाँ पे जो छात्र एलिजिबल हैं वो देखिए कब तक, तो ध्यान रखिएगा तेईस जून तक आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करना है, पच्चीस तारीख से इसका लिंक एक्टिवेट हो चुका है। आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट से जाके आप इसका आवेदन कर सकते हैं। इसके जैसे ही आपका सिलेक्शन होता है दोस्तों, यहाँ पे 49 वीक का आपका यहाँ पे ट्रेनिंग शेड्यूल होगा और इसके बाद आपको यहाँ पे यह Indian Army में जाने का एक सुनहरा मौका मिल सकता है। तो ये वो सारे अपडेट हैं दोस्तों जहाँ पे मैंने आपको बताए हैं और ये आपका वो सैलरी स्केल है जहाँ पे आपकी सैलरी स्टार्टिंग हो सकती है। तो ये सारी चीज़ आप देख सकते हैं। छप्पन हज़ार एक सौ की बेसिक सैलरी लेफ्टिनेंट की है। मिलिट्री सर्विसेज के लिए पंद्रह हज़ार पाँच सौ की फिक्स्ड आपको यहाँ पे मिल सकता है एमएसपी। उसके अलावा दोस्तों ये सैलरी स्केल है, यहाँ पे हर एक जो रैंक है उस रैंक के लिए यहाँ पे सैलरी मेंशन की गई है। तो you can see and watch. And आपका जो notification है इस notification के रिगार्डिंग छप्पन हज़ार एक सौ की स्टाइपन सैलरी जो है आपको यहाँ पे स्टार्टिंग में मिल सकती है। तो यहाँ पे जो सैलरी स्केल है दोस्तों आपके स्टाइपन जेंटलमैन और लेडी कैडेट के लिए जो कि आपको बताई जा रही है छप्पन हज़ार एक सौ तक की इस लेवल की स्टार्टिंग सैलरी होगी आपकी, ये आपका पे स्केल है। तो यहाँ से मैंने आपको सारी डिटेल आपको बता दी है। फिर भी अगर आपको यहाँ पे कोई डाउट है आपके इस vacancy को लेकर तो आप अप्लाई करने से पहले एक बार ज़रूर पूछ लेंगे, या तो फिर आप ये पूरा notification एक बार रीड आउट कर लीजिएगा थ्रू आउट यहाँ पे, और आप इसके लिए आवेदन भी ज़रूर कर लेंगे।
दोस्तों ये सारा notification अपडेट था जो कि मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से दिया है। प्लीज़ इसको शेयर करेंगे अपने दोस्तों के ग्रुप में भी। धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।